पुलिस पर साथन को भी दोड़ा रही है लेकिन क्राइम कंट्रोल में किसी भी विभाग को यहां पर नहीं लगाये जा रहा है जहां पर अपराधी गाड़ी लाकर खाड़ा किये हैं उसके बाद घर में चली गई है जब घर में गई हैं तब अपरादी आकर यहां 10 या 15 मिनट के अंतराल में यहां गर्दन आकर काड़ दी हैं इस समय हम लोग सराप के पीछे हर बीबाग को दवड़ाने वाले नितिश कुमार के राज जिये बिहाराज के सिवान जीले के सीशवन थाने के एक गाउ में पहुंचे हुए हैं जहां पर एक 25 या 30 वर्षी युवक की गर्दन काटकर हत्या कर दिया गया है अरे वही जगा है जहां पर वो 30 वर्षी युवक यहां पर सोया हुआ था रात में यहां पर कुछ अपरादी लोगाए और गर्दन काटकर यहां से फरार हो गए और यह 12 बजे रात की घटना बताई जा रही है और यहां पर उसका एक लड़का भी है यह भी साथ में सोया ह हुआ था एसको यहां से घिसका कर पीछे कर दिया गया था यहां पर उसके इसी के बाप को जान से मार दिया गया यह यहां पर देख सकते हैं पूरा यह उस युवक के पिता जी हैं आपके कितने लड़के हैं राउर का नमा लॉलन मला अई को था नमबर के रहा है दूसरा लॉल नाइल चलाओ तो लहां नायती में आपका इधाग में उता खोरी करते हैं अब यहां पर देख सकते हैं इससे दो दिन पहले वहां पर दरवली में थे वहां पर उनके साथ वैसा कुछ घटना घटित नहीं हुआ लेकिन यहां पर आए दो दिन अभी हुआ ही था सोय हुए लेकिन अपरादियों को मालूम चल गया कि यहां पर सोय हुए थे कुछ मालूम चलल भार्ट लड़िका का आगक्त सकते हैं गधर्फ और तंपशसरे करें जगणा ग्राइब क्वरीकमlier लड़िका लड़का बोथ में तौर अब यहां पर देख सकते यह लाड़का सुया हुआ ता बाबू कुछ से रात में भीख ले रहा हुआ। सुते गोगा था। कोई जाना लड़ी कवाला लो ? दोगले का डूब prépar दिख सकते हैं सिवांजीले में च्वान sisila के पर यहां पर कहीं हैं एक परादी मौ बीभाग को दोड़ा रही है पुलीस पर साचन को भी दोड़ा रही है ना इस पर कोई बीचार नहीं कर रहा है और यहां पर देख सकते परिवार बरबाद हो गया और इनका बार-बार यहां पर दात लग रहा है चार-चार बच्चे लेकर पालेंगी कैसे इनके पती को आप कौन लोग थे आसपास के लोग ते या बहरी लोग ते कौन मारा है कुछ मालूम बार हुआ, कुछ बताईती के हुखे दुसमनी रह लाउनका के उसे वरत ते बहुतमनी हो गरा, ना के उसे जगड़न रहाँ का करता नहीं है, ना इस चलाता रहाँ रात में काब हो अबेरा मुझे आप में में पूरो को अधाना अधारी कि युदा कुछ भी आप का देखा जूहर वाया कुमाइब देखा ने गारा बजसे फटेघने में स्कुल्ट में अधाना अधाना उड़ा का चलियां अब यहां पर देख सकते हैं इनके वाइप के अनुसार यहां पर जो रोड है यहीं बाहर जब निकल कर आई अब पर जो रहेए जब घरम अप्राधी आकर यहां दस या पंत्र मिनट के अन्तराल में यहां गर्दान आकर कार दी है उसके बाद बाहर कुछ दीर बाद आई है तो साइद छट पटाते हुए मिले है और अपराधी यहां से भाग गया पुलिस प्रसासन जाच में लगी हुई है और देखते हैं अब कहां तक पहुचती है अपराधी को कब तक सामने लाती है